सबसे पहले आप सभी लोग का विलकम हैं स्वागत है और यह बहुत खुशी का मौका है कि MWW कन्वेंशन में हम सब एक साथ बिल जाते हैं सबसे पहले मैं भगवान गौड उनको धन्यवा देता हूं कि उन्होंने इतना अच्छा प्लेटफॉर्म दिलाएं Mr. Gautam Bali Sir, हमारे मेंटर निलेश दिपाली पत्रवाला मेडम बाकी मेरे अपलाइन सिधार Sir सभी को मैं अपने दिल से धन्यवा देता हूं कि उनका गाइड में आगे बरके आज हमें यह सम्मान विल लाएं इसके साथ साथ हमारे प्रिये जो टीम हैं और हमारे जो बाकी बेस्टीज फैमली में जो लेजन्ट हैं लीडर्स हैं उन सब का सयोग यहां तक पहुचने में हैं तो उन सभी को मैं धन्यवा देता हूं थेंक यू दूसरा मैं अपने बारे में थोरा सा बताना चाहूंगा कि मैं एक मिडिल क्लास फैमली से ब्लॉंग करता था गाओं से मेरा प्रहाई लिखाई हुआ और प्रहाई लिखाई दस क्लास तक हुआ तभी एक जॉब मिल गया था गॉवर्मेंट में डिफेंस में जहांकि थे मैं कुछ महीना में समझ गिया कि यह जौब का जो इनकम है नौकरी का जो इनकम है इससे हमारा सपना पूरा नहीं हो सकता तभी से मैं कोई न कोई बिजनेस का तलास में था ऐसे करके छे साथ अलग-अलग बिजनेस के लास्ट में एक और नेटवर्क में आए जो दूसर नेटवर्क था दस साल वहां करने के बाद और यह अपर्चुनिटी के बारे में निलेश सर दिपाली मेडम हमें बताए और तब मैं विश्टीज का जर्नी शुरू किया और बहुती अच्छा जर्नी रहा जो चीज मैं दस साल में दूसरे नेटवर्क में एचीव नहीं कर पाया था वो सब चीज यहां एक से तेर साल के अंदर एचीव किया इसके साथ साथ जो हम जॉब कर रहे थे जहां की 37-year जॉब किया तो जो टोटल इंकम अगर देखा जाए उससे ज्यादा इंकम हमें यहां से मिल गया था वेस्टीज से जब 10 साल पूरा हुआ था वेस्ट वेस्ट में हर साल जो टूर है कई कंट्री में टूर में गया जिसमें रस्या वोगैरा था बाकी थाइलेंड दुबाइश फिंगापूर यह सारे टूर में गए अब फ्रेमली के साथ भी गए और टीम के साथ भी गए पिशला तूर में हम लोग लगवक शाठ लोग थे जो थाइलेंड क्वालिफाई करके नौवबर यह अक्टूबर नौवबर में जो गए थे उस फिरियड में तो दोस्तों जो भी सपना था अच्छा गारी लेने का वो सपना पूरा हुआ बिदीश घुमने का सपना पूरा हुआ फाइव स्टार थिरी स्टार हम नौकरी करके न का भी सपना पूरा हुआ और उसे काफी हमें खुसी मिलना है और हम लोग वो जरनी में है सब लोग मिलके आगे बढ़ रहे हैं पूरे टीम आगे बढ़ रहे हैं अभी जो मेरा अगला मक्षद है मक्षद है कि अपने जैसे हम कम से कम ये दो साल के अंदर अपने जैसे 20 लो करोर्क में आए करोरपती में आए यहां पर ये मक्षद लेके प्लान लेके हम आगे बढ़ रहे हैं मैं आप सभी को ये की शला दूंगा मैं जो अभी महशूस कर रहा हूं कि इसमें जो सबसे बरा मदद किया हमने स्टार्टिंग से ही जो हमारे अपलाइन थे मेंटर थे प को इसा कारण कभी रहा होगा जहां नहीं गए जब भी इवेंट में हम आते थे वहां हर चीज़ ध्यान से सुनते थे और मैं देखता था कि काम करने में कहां मिस्टेक हो रहा है उस मिस्टेक को हर इवेंट में सुधारते गए जैसे जैसे मैं सुधारते गया वैसे वैसे हम हमारा income बढ़ते गया और वैसे-वैसे हमारे नीचे भी नए-नए leaders develop होते गया उनका भी income बढ़ते गया तो system के साथ सही system के साथ अपना goal के उपर focus करके लगातार हम अगर काम करें तो हर सपना हमारा पूरा हो सकता है चाहे वो जितना भी बड़ा गोल हो ये चीज मेरे अंदर आ गया है तो मैं यही सला दूगा कि आप भी कोई इवेंट मिस ना करिए जितना भी इवेंट है वहाँ शिरिफ इवेंट सुनना नहीं है इवेंट में जो बताया जाता है उसको जब हम इंप्लिमेंट करते हैं जो नौलेज जो ग्यान हमें मिलता है उसको जब हम इस्तमाल करते हैं तब वो बेनिफिट मिलता है तो आप उसका इस्तमाल करें और लगतार अपने गोल पे फोकस रहके बाकि जितने भी बीच में प्रावलम आएंगे, आपका टेस्ट होगा, बहुत सारे चैलेंज़ें होगे, वो सब से नहीं रुकते हुए, वो सब को उभरकम गर के लगातार काम जारी रखिए, आपका हर लक्ष, हर सपना यहां से पूरा होगा. तो दोस्तों, जादा समय ना लेते हुए, आप सब को मैं फिर से धन्यवाद देना चाहता हूँ, और हम सब एक अच्छे परिवार के साथ हैं, MWW परिवार के साथ, और यह परिवार बनाने में जो निले सर दिपाली मेडम का जो योगदान हैं, और जो आप सभी जो हमारे ले ना जाने कितने लोगों के जीवन में बदलाव आएगा, कितना लोग अपना सपना पूरा करेंगे आने वाला दिन में, और यह तो सिरिफ शुरुवात है, तो हम सब मिलके MWW के लिए जो है, खुशिश करेंगे कि और बढ़िया आगे बढ़े, यहां से सारे लोग जो है प जैसे अभी करूर पती कई करूर पती हैं, हमारे 5-6 करूर पती है, बादी जो है मिलिया नर्स, इवाड़े यहां से ले चुके हैं, लेकिन अगला दो साल के अंदर, कम से कम, हमारे गोप में 120 करूर पती हो, इसके उपर हम सब मिलके काम करेंगे, और यह मेरा लक्ष है, थै झाल झाल